Welcome दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप punjab and sind bank के atm से पैसे कैसे निकाल सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको सबसे आसान तरीका बताने वाला हूं। तो दोस्तों, punjab and sind bank के atm से पैसे निकालने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं इस तरीके से आपको एटीएम कार्ड लेना है और एटीएम मशीन के अंदर अपने एटीएम कार्ड को डाल देना है। तो मशीन के अंदर कार्ड को डालते ही दोस्तों आपके सामने वाली स्क्रीन चेंज हो जाएगी और सबसे पहले ये आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करने को कहेगा, तो आपकी जो भी लैंग्वेज है वो आपको सेलेक्ट करनी है। तो मैं यहाँ इंग्लिश को सेलेक्ट कर देता हूँ। तो सेलेक्ट करते ही दोस्तों फिर से स्क्रीन चेंज हो जाएगी और यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने मिल जाएंगे। आपको यहाँ फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है बैंकिंग एंड अदर सर्विस वाला जो ऑप्शन है इसको सेलेक्ट कर देना है। तो सेलेक्ट करते ही दोस्तों फिर से स्क्रीन चेंज हो जाएगी और यहाँ पर आपको प्लीज़ एंटर your pin लिखा हुआ देखने मिल जाएगा। यानी कि दोस्तों आपके एटीएम के जो भी गोपनीय पिन नंबर है जो कि फोर डिजिट के होते हैं वो पिन नंबर आपको यहाँ पर टाइप कर देने हैं, जो कि आपको छुपा के टाइप करना है, किसी को नहीं बताना है। तो पिन नंबर टाइप करते ही दोस्तों तुरंत ही स्क्रीन चेंज हो जाएगी और यहाँ पर आपको चार से पाँच ऑप्शन देखने मिल जाएंगे। तो आपको यहाँ सेकंड वाला जो ऑप्शन है विड्रॉवल वाला जो ऑप्शन है इसको सेलेक्ट कर देना है। तो सेलेक्ट करते ही दोस्तों फिर से स्क्रीन चेंज हो जाएगी और यहाँ पर ये आपको अकाउंट सेलेक्ट करने को कहेगा कि आपका सेविंग अकाउंट है या करंट अकाउंट है। तो लगभग दोस्तों सभी लोगों के सेविंग अकाउंट ही होता है, तो आपको यहाँ सेविंग अकाउंट को सेलेक्ट कर देना है। तो सेलेक्ट करते ही दोस्तों फिर से स्क्रीन चेंज हो जाएगी और यहाँ पर आपको एंटर the amount लिखा हुआ देखने मिल जाएगा। यानी कि दोस्तों आप एटीएम से जितने भी पैसे निकालना चाहते हैं, सौ, दो सौ, पाँच सौ, हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, जितने भी आप पैसे निकालना चाहते हैं वो आपको यहाँ पर टाइप कर देने हैं। तो पैसे टाइप करते ही दोस्तों आपको यहाँ करेक्ट वाला जो ऑप्शन है इसको सेलेक्ट कर देना है। तो सेलेक्ट करते ही दोस्तों मशीन के अंदर काउंटिंग स्टार्ट हो जाएगी और थोड़ी देर के अंदर ही मशीन के नीचे की साइड से पैसे बाहर निकल जाएंगे। तो जैसे ही मशीन से पैसे बाहर निकले तुरंत ही आपको वहां से पैसे ले लेने हैं और लास्ट में आपको एटीएम मशीन से अपने एटीएम कार्ड को बाहर निकाल देना है और एटीएम मशीन के अंदर एक कैंसिल वाला बटन होता है इसको दबा देना है ताकि आपकी सारी डिटेल क्लियर हो जाए। तो बस दोस्तों यही था simple process punjab and sind bank के atm से पैसे निकालने का। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिए।